ये फुटबॉल क्लब भाई, क्या बोलूँ मैं <laughs> chelsea के बारे में, समझ ही नहीं आता। मैं मैं नहीं समझा सकता कि क्या चल रहा है इस फुटबॉल क्लब में, टू बी ऑनेस्ट भाई नहीं समझ आ रहा। कभी तो ऐसा खेलेंगे कि बिल्कुल ही मतलब मरी हुई हालत है, कभी ऐसा खेलेंगे कि बिल्कुल समझ नहीं आ रहा क्या चल रहा है फील्ड पे। और आज I think हमने इस सीज़न की बेस्ट परफॉर्मेंस देखी है, नियर परफेक्ट परफॉर्मेंस। और मैं एक गलत चीज़ नहीं बोल सकता कि आज हमारे प्लेयर्स ने करी, या मैं उंगली उठा सकूं कि नहीं ये प्लेयर ऐसे गलत था या वो प्लेयर ऐसे गलत था। निट निट पिक करना पड़ेगा ऐसा कुछ गलती ढूंढने के लिए, जो मैं करता नहीं, कभी ना करना चाहता हूँ। What a beautiful performance by Chelsea football club. और मॉरिसियो पोचेटिनो की तारीफ़ करनी पड़ेगी आपको। बहुत ही अजीब सा सीज़न जा रहा है ये कि जब आपको लगता है कि chelsea वापस आ गई है, chelsea अच्छा खेल रही है, तब फिर हार जाते हैं, फिर उसके बाद कुछ अच्छी परफॉर्मेंस हो जाती है, फिर जो है दो तीन मैच का एक मतलब ख़राब रन आ जाता है। तो समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या बोलूँ। अब देखिए, इससे पहले आप लोग जो हैं थोड़ा एक्साइटेड हो जाए chelsea फैंस, और आपको लगे कि नहीं नहीं अब तो हमारी सारी दुविधाओं का हल मिल चुका है हमको और अब तो यहाँ से सीज़न बढ़िया ही जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ से सीज़न बढ़िया जाए, लेकिन मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा एक्साइटेड ना हो, ज़्यादा होपफुल ना हो, because वो मीम है जो कि I am familiar with your game, you can not fool me, वो है chelsea इस सीज़न। आर्सेनल और लिवरपूल का पहला मैच और मैन सिटी वाला फोर फोर हमने बहुत देखा है, लेकिन हम ऐसी परफॉर्मेंसेस से बैक नहीं करते हैं, फिर ऐसी परफॉर्मेंसेस के बाद बैक नहीं करते हैं बाकी परफॉर्मेंसेस को कि हमको लगे कि हाँ अब ऐसा ही एक थीम रहेगा कि हम अच्छा खेलेंगे। तो let's take one game at a time. तो नेक्स्ट गेम अब हमारा क्रिस्टल पैलेस से है और let's take one game at a time. ऐसा जंप the gun नहीं करते हैं, ऐसा नहीं सोचते हैं कि हाँ भाई सब कुछ सही हो गया अब यहाँ से तो है chelsea एक बेहतरीन रन पे चली जाएगी, ऐसा नहीं करते हैं। और आपको अभी थोड़ा सा कैमरा एंगल चेंज लग रहा होगा, वो एक्चुअली क्या हुआ, वो रिकॉर्ड करते करते पिछली लाइन के बाद जो है वो मेरे कैमरे की बैटरी ख़त्म हो गई है, तो ये मैं फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ बाकी का वीडियो। तो बात तो करेंगे भाई, तो चाहे कैमरे की बैटरी ख़त्म हो जाए, चाहे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो जाए, चाहे सिर्फ ऑडियो डालना पड़े, इस मैच की बात करना तो बनता है, because ये मेरे ख्याल से has to be the best performance of the season. क्या बदला आज, क्या हमको अलग देखने को मिला? एक तो जब टीम सिलेक्शन आई, टीम न्यूज़ जब हमने देखी तो बहुत ही, मैं तो मतलब अजीब सा मुझे लग रहा था कि यार ये किस तरीके की फ्रंट लाइन खिला दी है, पोचेटिनो को कुछ आइडिया है नहीं, और at this point random front three select कर लिए भाई कि भाई पर्ची उठा रहे हैं भाई साहब और पर्चियों में नाम लिख लिए प्लेयर के, जिस प्लेयर का नाम आया उसको खिला रहे हैं। तो ऐसा नहीं था केस। लेफ्ट पे जो निकोलस जैक्सन को खिलाया, I think it worked perfectly.
Cole Palmer as false nine, Madueke जो है राइट विंग पे खेल रहे थे। तो आपके पास इफेक्टिवली तीन लेफ्ट साइडेड फॉरवर्ड्स थे बेंच पे, मुद्रिक, एनकुंकू और स्टर्लिंग। तो उनको ना खिला के इस तरीके की लाइनअप खिलाना जहां पर निकलस जैक्सन लेफ्ट में खेल रहे थे, काफ़ी ब्रेव मूव था। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अब ऐसे पॉइंट पे आ चुके हैं दोनों chelsea और pochettino की नथिंग टू लूज वाली एक फीलिंग आ चुकी है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, हार ही जाएंगे, हार तो वैसे ही रहे, तो let's try something new. और एक जो चीज़ जिसमें मुझे खासा फ़र्क देखने को मिला और जो देख के मैं खुश था, वो थी एक डिज़ायर, एक हंगर जीतने की, एक टेनेसिटी, एक इंटेंसिटी जो हमको देखने को मिली पूरे नब्बे मिनट, बहुत ही बेहतरीन थी। एक जो और टैक्टिकल एडजस्टमेंट आप कह सकते हैं आज pochettino की तरफ से हमको देखने को मिला, वो ये था कि एंजो एक्चुअली में आज डीप खेल रहे थे। जिस पोजीशन में उनको खिलाने के हम इतने टाइम से बोल रहे थे कि आप काइसेडो और एंजो को साथ खिलाओ, पिवट में खिलाओ, वो आज हमको देखने को मिल रहा था, जिसके कारण आपको आज काइसेडो की शायद बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिली है। मैं तो ये तक बोलूँगा कि भले ही एंजो ने वो फ्री किक मारी हो, शानदार अनबिलीवेबल फ्री किक, बहुत ही बेहतरीन गोल, और उस गोल के बाद जिस तरीके से उन्होंने सेलिब्रेट किया, अपनी शर्ट दिखा के बोला कि I am staying here, चाहे गैलेगर ने पहला गोल मार के और पूरे नब्बे मिनट फिर बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी हो, चाहे वो इंटरसेप्शंस की बात हो, चाहे वो इंटरचेंज की बात हो काइसेडो एंजो के साथ बॉल को आगे प्रोग्रेस करने की बात हो, चाहे निकलस जैक्सन की परफॉर्मेंस हो, जिस तरीके से वो ट्रैक बैक कर रहे थे, होल्ड अप कर रहे थे, फिजिकलिटी दिखा रहे थे, ओवर ट्राई नहीं कर रहे थे, कुछ सिंपल रखा आज गेम को, और बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस आज आज निकलस जैक्सन की। चाहे कुछ भी इन तीन प्लेयर्स ने आज अच्छा किया हो, मुझे लगता है कि आज काइसेडो हमारे मैन ऑफ the match थे, क्योंकि जो कंट्रोल हमको मिल रहा था मिडफील्ड में वो काइसेडो की प्रेजेंस की वजह से मिल रहा था। और यहाँ पे मैं सारे ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स की तारीफ़ कर सकता हूँ और सबको कह सकता हूँ कि हाँ, आप एक दावेदार हो सकते हैं आज मैन ऑफ the match के। बदियाशील से ज़रूर कुछ गलतियाँ हुई, बट अगर हम डिसासी, गुस्तो, चिलवेल तीनों की मैंने बात करी ली, Enzo, Caicedo, Gallagher, Palmer, even Madueke का अगर वो आप एक शॉट हटा दे जो गंदा शॉट उन्होंने मारा, उसके अलावा जिस तरीके से काउंटर पे वो ब्रेक पे हिट कर रहे थे बार बार एस्टन विला को, इतने कॉर्नर जीते, अनबिलीवेबल परफॉर्मेंस। और समझ नहीं आ रहा मतलब मैं क्या बोलूँ, what to make of this. और <laughs> मैं अगेन मैं ये कह रहा हूँ कि प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि इस परफॉर्मेंस के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। I hope सब कुछ हो जाए ठीक, लेकिन यही एक चीज़ है जो एक यंग और बिना लीडरशिप वाली टीम से हमको देखने को मिलती है, इनकंसिस्टेंसी। कभी अच्छा खेलेंगे, कभी बहुत ख़राब खेलेंगे, और हमको जो है थोड़ी कंसिस्टेंसी अब पकड़ने की ज़रूरत है। तो तारीफ़ करूंगा मैं pochettino की, जितना मैंने उनको लताड़ा था पिछले मैच में वुल्व्स के हारने के बाद, उतनी मैं उनकी यहाँ तारीफ़ करूंगा, क्योंकि भाई जहाँ पर जो बंदा ख़राब करता है, जब हमको उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं तो उसकी तारीफ़ भी करनी चाहिए। सेम चीज़ हम प्लेयर्स के साथ करते हैं तो मैनेजर के साथ भी होनी चाहिए। तो ओनर्स ने फेथ दिखाया pochettino में, उनको लगा कि उनको ये टाइम और देना चाहिए और टाइम उनको लगेगा चीज़ें ठीक करने में, तो ठीक है, फेयर इनफ, उन्होंने फेथ रीपे किया, हमारे फैंस का फेथ जो है वो रीपे किया, ऑल्दो फैंस को अब ज़्यादा भरोसा है नहीं उन पर। तो मैं यही कहूँगा कि अगला जो मैच है क्रिस्टल पैलेस से, वो अब आपको इसी तरीके की परफॉर्मेंस उसमें दिखानी है, and then you take it from there. फिर आप मैन सिटी जाएं खेलने, फिर हम देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता है। तो जैसा मैंने कहा, एक रोल आपने दे रखा था सबको, प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस आपने दे रखे थे सब प्लेयर्स को, कौन कैसे खेलेगा, किसका क्या एक स्पेसिफिक रोल है, और जिस तरीके से सेटअप आज कर रखी थी मिडफील्ड हमारी, बहुत ही बहुत ही बढ़िया जो है, मैं कहूँगा साइंस दिखे हैं मुझे। और जिस तरीके की हमारी बेंच थी आज, बेंच काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रही थी with Nkunku, Mudryk, Sterling, Chukwuemeka, Gilchrist, तो काफ़ी अच्छी बेंच लग रही थी। तो अब सडनली लगने लगा एक मैच के बाद ही कि हाँ भाई चलो ऑप्शंस जो हैं वो दिखने लगे और जो है एकदम से हमारी अच्छी हो गई परफॉर्मेंस, और क्या यही लाइनअप है टू गो फॉरवर्ड। तो देखिए, I won't read too much into this. और बहुत लोग कह रहे थे कि नहीं यार थियागो सिल्वा को हटा दिया तो देखो हम अच्छा खेल पाए और अब हमारा जो स्ट्रक्चर था और जो हमारी प्रेसिंग थी और अच्छी हो गई। देखिए थियागो सिल्वा की मैं ना डिसरिस्पेक्ट करूँगा ना उनको डिसर्विस करूँगा, सिर्फ एक मैच के बेसिस पे he has been our best player. और अच्छी बात है कि उनके बिना आज हमने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी, तो इसका मतलब ये है कि हमको उन पर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ा, ये एक पॉजिटिव साइन है। बट स्टिल I think हम ऐसा नहीं बोल सकते कि थियागो सिल्वा की वजह से या थिया मतलब थियागो सिल्वा की खेलने की नहीं वजह से, उनकी एब्सेंस में जो है हमने अच्छा परफॉर्म किया। ये I think उनको उनके लिए डिसरिस्पेक्टफुल होगा और उनको डिसर्विस होगी जो उन्होंने इतना अच्छा काम किया है। Brilliant substitutions again by Pochettino in my opinion. जिस तरीके से गेम क्लोज करना था, पाल्मर को हटा के सिल्वा को लाना एक बहुत अच्छा सब्सटीट्यूशन uh, था। फिर एनकुंको को इंट्रोड्यूस किया एंड में, वो भी एक uh, सही सब्सटीट्यूशन था। और आप देख सकते हैं कि पूरे मैच में पेट्रोविच एंड में ज़रूर टेस्ट हुए जब विला डेस्परेट हो गई। उसके अलावा आप कह सकते हैं कि उनके लिए भी एक कंफर्टेबल आउटिंग थी। डिसासी ने एक दो बार बहुत अच्छे ब्लॉक्स किए और लास्ट में ज़रूर एक गोल हमने कंसीड कर लिया जो हम बचा सकते थे, जो नहीं खाना चाहिए था, क्लीन शीट रह गई। बट ठीक है, मैं माइंड नहीं करूँगा इतना। आफ्टर ऑल आप एस्टन विला को खेल रहे थे विला पार्क में, which is a difficult difficult fixture और डिफिकल्ट प्लेस टू विजिट। इस सीज़न हमने देखा है कि एस्टन विला होम पे बहुत अच्छी टीम रही है, तो एस्टन विला को होम पे जाके थ्री वन हराना, थ्री नील ही था ऑलमोस्ट, और जिसमें एस्टन विला की आप कह सकते हैं कि मेन टीम ही खेल रही थी, ऐसा कोई बहुत मेजर प्लेयर मिसिंग नहीं था। और उस पर अगर आप देखें पूरा डोमिनेट आपने किया, तीन गोल आप स्कोर कर रहे हैं, तो it's a good performance. आपने शांत रखा for better part of the ninety plus minutes, आपने शांत रखा एस्टन विला को, तो it's a good good performance. I am proud of this performance to be honest, मुझे बहुत अच्छी लगी ये performance. But the question is, क्या हम इस मोमेंटम को और क्या अब इस परफॉर्मेंस को हम बैकअप करेंगे अच्छी परफॉर्मेंस के साथ against Crystal Palace and in the upcoming fixtures. एक बहुत डिफिकल्ट रन ऑफ फिक्सचर्स हमारा आ रहा है, तो क्या हम अब उस रन ऑफ फिक्सचर्स में ऐसी परफॉर्मेंस लेके जाएंगे? ये एक सवाल है जो मुझे लगता है जिसका जवाब हमको क्रिस्टल पैलेस वाले मैच में पता चलेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि फिर आप यहाँ अच्छा खेल लिए लेकिन फिर क्रिस्टल पैलेस के अगेंस्ट डेड फुटबॉल खेल रहे हैं आप।
तो कप रन के मायनों में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये लीड्स यूनाइटेड के अगेंस्ट जो है हमारा अब राउंड ऑफ सिक्सटीन वाला मैच होगा एफ ए कप में। और एक जो एफ ए कप है मैच वो है Coventry City versus Maidstone United. तो किसी एक टीम को क्वार्टर फाइनल में Coventry City versus Maidstone United का विनर मिलेगा। तो आप अगर लकी हुए तो maybe, just maybe, you can make it to the semifinals even of the F A Cup. और सेमीफाइनल्स के बाद तो कुछ भी हो सकता है, क्वार्टर सेमीज के बाद तो तो वही है, होप होप लगा के बैठा हूँ मैं, होपफुल हूँ मैं, और let's hope कि ऐसा ही परफॉर्मेंस हमको काराबाओ कप के फाइनल में भी देखने को मिले और बाकी जो मैचेस अभी हमारे नियर फ्यूचर में आ रहे हैं उसमें देखने को मिले। बस अब मैं आगे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा कि Chelsea are back, कि हम top four, top six, top ये टॉप वो क्वालिफाई कर जाएंगे, ये ट्रॉफी जीत जाएंगे, वो ट्रॉफी जीत जाएंगे, नहीं, कुछ नहीं, one game at a time. Next बात अब मैं क्रिस्टल पैलेस का मैच के बात करूंगा। क्रिस्टल पैलेस में हम कैसा खेलते हैं उस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो आपकी क्या राय है, please do let me know in the comment section. आपके मैन ऑफ the match कौन थे? मेरे मैन ऑफ the match तो भाई सेडो थे। अंजू को भी मैं दे सकता हूँ मैन ऑफ the match, बहुत ही बेहतरीन फ्री किक मारी अंजू ने और स्पेशली जिस तरीके से सेलिब्रेशन किया, it was beautiful to see. बाकी आपकी क्या राय है प्लीज़ मुझे बताएं और फिर मिलता हूँ मैं आपको जल्दी। Till then take care, up the Chelsea, keep the blue flag flying high.